G S E B dot O R G ये साइट स्टेट बोर्ड वाले बच्चों के लिए सबसे बढ़िया वेबसाइट है। यहाँ पे सभी सर्कुलर स्टेट बोर्ड के आते हैं। तो हम देखते हैं नया सर्कुलर जो यहाँ पे आया है, G S E B services dot com site में रीडायरेक्ट होगा और यहाँ पे gujcet two thousand twenty five का सर्कुलर आया है। हम सर्कुलर देखते हैं, ये टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का। यहाँ पे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के साइंस के बच्चों के लिए जो डिग्री इंजीनियरिंग और डिग्री और डिप्लोमा फार्मेसी अभ्यासक्रम में जाने वाले हैं, उसके लिए यहाँ टू थाउजेंड सेवनटीन से गुजरात कॉमन एंट्रेंस टेस्ट रखा और वो कंपलसरी किया गया हुआ है। तो उस तरह के आधार पर टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में भी स्टेट बोर्ड के degree engineering, degree diploma pharmacy अभ्यासक्रम के प्रवेश के लिए आपको एग्ज़ाम देना कंपलसरी है। साइंस ग्रुप के ए ग्रुप के बच्चे, बी ग्रुप के बच्चे और ग्रुप ए बी के सभी बच्चों को GUJCET की एग्ज़ाम देनी पड़ेगी। यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने ट्वेंटी थर्ड मार्च संडे को ये एग्ज़ाम रखा हुआ है। और यहाँ पे gujcet two thousand twenty five के जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन वो ये साइट पे आएंगे। ये साइट सबसे ज़रूरी वेबसाइट है और सभी रिजल्ट, सभी अपडेट्स यहाँ पे आते हैं। ये जी एस ई बी की वेबसाइट है, सभी इंफॉर्मेशंस यहाँ पर दिए गए हुए हैं। और when you click in the board website, यहाँ पे डिस्प्ले होगा G S E B services dot com. So news headlines यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर जो सर्कुलर आया है इसके बारे में हम बात करते हैं कि सर्कुलर में GUJCET की एग्ज़ाम के रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन और इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशंस यहाँ पर दी गई है। GUJCET की एग्ज़ाम तेईस मार्च को संडे को है और सुबह टेन ओ क्लॉक से दोपहर को फोर ओ क्लॉक तक वो डिस्ट्रिक्ट के सेंटर में होगी। और गुजका GUJCET का जो भी अभ्यासक्रम है वो यहाँ पे दिया गया है। GUJCET के अभ्यासक्रम में जे जो भी जी एस ई बी बोर्ड के N C E R T की सभी पाठ्य पुस्तक जो भी है उसका अभ्यासक्रम होता है। उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी और जो मैथ्स ग्रुप के बच्चे हुए उसको मैथ्स ग्रुप के एन सी ई आर टी की पुस्तकें में से क्वेश्चंस आएंगे। ओके, सो ये अभ्यासक्रम है GUJCET two thousand twenty four examination का। ओके, ठीक है। उसके बाद परीक्षा GUJCET की एग्ज़ाम जो भी है कैसे ली जाएगी, यहाँ पे एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पे फिजिक्स के फोर्टी क्वेश्चंस और एक क्वेश्चन का एक मार्क्स होता है। केमिस्ट्री का फोर्टी क्वेश्चंस फोर्टी मार्क्स और ये दो क्वेश्चन पेपर कंबाइन होते हैं, उसका टाइम ड्यूरेशन एक सौ बीस मिनट्स होता है। जो बच्चों ने बी ग्रुप लिया हुआ है वो बायोलॉजी के बच्चे को चालीस मार्क्स का क्वेश्चन आता है और चालीस क्वेश्चन और चालीस मार्क्स और उसका टाइम लिमिट है, ड्यूरेशन है sixty minutes means one hour. और मैथ्स ग्रुप के बच्चों के लिए भी चालीस क्वेश्चंस आते हैं, forty marks and duration sixty minutes. ये इसका एग्ज़ाम का पैटर्न है। This is the exam pattern. Okay, physics और केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर कंबाइन होता है और फोर्टी क्वेश्चंस एज यहाँ पे हमने डिस्कस किए वो फोर्टी क्वेश्चंस फिजिक्स के आते हैं और फोर्टी क्वेश्चंस केमिस्ट्री के आते हैं और टोटल एटी क्वेश्चंस और आपको मिलता है वन ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स का टाइम। और यहाँ पे O M R answer sheet और आपको एटी क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं और फिल करने होते हैं O M R answer sheet में। और यहाँ पे जो भी बच्चों ने बायोलॉजी लिया हुआ है और मैथ्स ग्रुप के बच्चे हैं उसको अलग से क्वेश्चन पेपर आएगा, वो भी आपको ओ एम आर सीट अलग से मिलेगी। और यहाँ पे बायोलॉजी और मैथ्स ग्रुप के बच्चों को चालीस क्वेश्चंस आएंगे और चालीस मार्क्स के और उसका ड्यूरेशन है सिक्सटी मिनट्स। ओके, और ओ एम आर सीट आपको फिल करनी पड़ेगी। ओके, ठीक है। और परीक्षा का माध्यम क्या है, तो आप गुजराती मीडियम के बच्चे हैं तो आप गुजराती में एग्ज़ाम दे सकते हैं, इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं तो आप इंग्लिश मीडियम में एग्ज़ाम दे सकते हैं और आप हिंदी मीडियम में अभ्यास करते हैं तो हिंदी मीडियम का भी ऑप्शंस यहाँ पर दिया गया हुआ है। ओके, और यहाँ पे आपको जो important है वो है twenty three March two thousand twenty five. और हमने जो सर्कुलर आगे देखा था परीक्षा एग्ज़ाम की डेट्स, यहाँ पे जो एग्ज़ाम्स की डेट दी गई है वो है आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की, टेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स होती है वो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स स्टार्ट होगी सिक्स्थ फरवरी से fourteen February two thousand twenty five को। ओके, आपकी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स स्टार्ट होगी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की। जो आपको आप, आपने कंप्यूटर सब्जेक्ट सिलेक्ट किया हुआ है तो बिफोर सिक्स्थ फरवरी आपको एग्ज़ाम देनी पड़ेगी। कंप्यूटर की बोर्ड की एग्ज़ाम स्कूल कंडक्ट करते हैं और स्कूल प्रीमाइसिस में आपको वो एग्ज़ाम देनी होती है। उसके बाद आपको ये एग्ज़ाम देनी पड़ेगी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की आ, कोई भी सेंटर में, आपके डिस्ट्रिक्ट और आपके सिटी में जो भी सेंटर होता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के और साइंस स्ट्रीम के स्कूल होते हैं, वहाँ पे आपका एग्ज़ाम होता है। वो सिक्स फरवरी से स्टार्ट होगा अप टू फोर्टीन फरवरी। और आपका एग्ज़ाम्स जो है साइंस का, ट्वेल्थ साइंस का, वो स्टार्ट होगा ट्वेंटी सिक्स्थ फरवरी से और थर्टीन्थ मार्च तक वो चलेगा। ओके, ये टेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के साइंस को साइंस के बच्चों के लिए है। और थर्टीन्थ मार्च के बाद आपको GUJCET की एग्ज़ाम देनी ट्वेंटी थर्ड को पड़ेगी। ओके, आपको इसके बारे में अधिक जानकारी मैं दूंगा। और how to fill GUJCET form वो भी हम जब भी सर्कुलर आएगा how to fill form, online form, उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब वो सर्कुलर आएगा तब। तब तक के लिए आप एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस करते रहिए। Best luck and best wishes for upcoming exams.